Jai Hind दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों, इस समय हम हैं Uttar Pradesh public service commission की Official Website पर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रुप बी के तहत निकली Service Assistant Registrar की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, जैसे ही आप Uttar Pradesh public service commission की वेबसाइट पर जाएंगे, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आपको नंबर वन पे दोस्तों दिखाई देगा ये वाला service assistant registration sorry registrar, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर यूजर इंस्ट्रक्शन, ये एक बहुत बड़ी पीडीएफ दी गई है कि आप कैसे आपको अप्लाई करना है वो देख सकते हैं। और यहाँ से आप हिंदी और इंग्लिश में इसका जो है वो फुल Notification भी डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे इस Notification को मैं अपने Telegram Channel पर भी डाल दूंगा, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, ये है वो Notification जो कि मैंने आपके लिए ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की जो तिथि है आपकी वो है 28 अगस्त 2024 और लास्ट डेट है दोस्तों 28 सितंबर 2024। तो मतलब 28 अगस्त से 28 सितंबर 2024 के बीच में आप अपनी जो है वो एप्लीकेशन को भर लें। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको एक बार वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जो कि इसी UP PSC की वेबसाइट पर जाकर आप कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आप अपना जो है वो आवेदन प्रक्रिया को आरंभ कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जो है दोस्तों वो नॉर्मल कैंडिडेट्स के लिए दोस्तों है दो सौ पच्चीस रुपये और अगर आप Ex Servicemen हैं तो Ex Servicemen के लिए एक सौ पाँच रुपये की जो है वो एप्लीकेशन फीस यहाँ पर रखी गई है। रिक्तियों की संख्या यानी कि नंबर ऑफ Vacancies कितनी है, तो दोस्तों टोटल नंबर ऑफ Vacancies हैं इस कुल सचिव सहायक कुल सचिव पद हेतु जो रिक्तियों की संख्या है दोस्तों, नंबर ऑफ Vacancies हैं वो है थर्टी एट। Ex Servicemen के लिए दोस्तों यहाँ पर ओनली वन वैकेंसी रिजर्व है, बाकी जनरल कैटेगरीज के लिए अट्ठारह, अनुसूचित जाति के लिए सात, अनुसूचित जनजाति के लिए जीरो। तो मैं आप जैसे ही जानते हैं कि Ex Servicemen को ही केवल कवर करता हूं, तो Ex Servicemen में यहाँ पर एक वैकेंसी है, लेकिन इस एक वैकेंसी को छोड़ के आपको भागना नहीं है। आप अपना काम करिए, वैकेंसी कितनी है उसको आप मत देखिए। अगर आप इस चीज़ को देखेंगे तो आपकी जॉब कभी नहीं लगेगी, क्योंकि दोस्तों जब आप ट्राई ही नहीं करेंगे तो आपको जॉब कैसे मिलेगी। तो नंबर ऑफ Vacancies कितनी है इसको भूलकर आप केवल इस पर फोकस कीजिए कि मुझे केवल एक वैकेंसी चाहिए और एक वैकेंसी होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर कुछ Notification ऐसी होती हैं जिनमें Ex Servicemen के लिए एक भी वैकेंसी रिजर्व नहीं होती है, तो उन वीडियोस को मैं कवर करता ही नहीं हूँ, ठीक है। चलिए, पद है दोस्तों ये समूह गा खा यानी कि ग्रुप बी की दोस्तों पोस्ट है। वेतनमान आपका जो है वो तिरानवे सौ रुपये से चौंतीस हज़ार आठ सौ तक है और आपका जो पे लेवल है दोस्तों वो है आठ, यानी कि काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलने वाली है। अब आती है दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो कि मैं आपको बता देना चाहता हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं किसी का टाइम बर्बाद करूं। अगर आप उत्तर प्रदेश के दोस्तों भूतपूर्व सैनिक हैं तभी आप इस वीडियो को आगे देखें, वरना मत देखें, क्योंकि इस भर्ती के लिए केवल उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व सैनिक ही अप्लाई कर सकते हैं।
चलिए, आयु सीमा दोस्तों जो है वो 30 वर्ष से आपकी कम नहीं होनी चाहिए और 45 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आयु सीमा में जिस प्रकार आपको सभी गवर्नमेंट जॉब्स में रिजर्वेशन दिया जाता है, मतलब रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशन वो आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको आयु सीमा की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए बात कर लेते हैं। तो आपको जैसे पता है दोस्तों कि ये ऑफिसर लेवल की पोस्ट है, तो यहाँ पर आपको स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन पास होना जरूरी है, ठीक है, और हिंदी का आपको अच्छा ज्ञान हो। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं आपके एग्जाम की कि आपके कितने पेपर होंगे, इंटरव्यू कितने नंबर का होगा, पूरी की पूरी डिटेल। तो सामान्य अध्ययन का आपका सबसे पहले पेपर होगा जिसके लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा। टोटल जो आपके मार्क्स होंगे वो होंगे इसमें दो सौ। सामान्य हिंदी, सारांश आलेखन और निबंध का आपका सेकंड पेपर होगा जिसमें आपको दोस्तों तीन घंटे का समय दिया जाएगा और 200 मार्क्स का ये भी पेपर होगा। तीसरा पेपर दोस्तों आपका होगा तीन घंटे का, जिसमें आपको 100 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसके बाद में होगा आपका इंटरव्यू। अगर आप इंटरव्यू तक पहुंचते हैं तो आपका इंटरव्यू कॉल आएगा जो कि होगा इंटरव्यू 50 नंबर का। तो टोटल 550 नंबर का जो है वो आपका एग्जाम होने वाला है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो जो है वो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक और वीडियो को लेकर जो कि Ex Servicemen के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत।